Hello guys, welcome back to my YouTube channel. अब हम आगे का प्रोसेस सीखते हैं। सबसे पहले हम लेआउट कैसे बनाते हैं वो देखते हैं। ओके, तो जब आप स्कैन करोगे आपका normally view display in viewers पे जाएगा। ओके, तो आपको आना है इस प्रिंट Composer Mode पे जो P Tab वाला है। ओके, इस दर पे आएँगे तो इस पे आके आप अभी हमें लेआउट कैसे बनाना है नॉर्मली आपको मैं वो बताता हूँ। ओके, मैं आपको तीन चार बना के दिखाऊंगा, बाकी आपको आपके हिसाब से जैसा लगेगा वैसा। अगर जमा मेरे को तो सब Layouts के जो रहते हैं मैं लास्ट में फ़ोटो डाल दूंगा कि बाकी के जो Layouts कैसे कैसे रहते हैं। फिलहाल मैं आपको नॉर्मल चार पांच बना के दिखाता हूँ जो कॉमनली यूज़ होते हैं। ओके, सबसे पहले मैं आपको राइट क्लिक लेफ्ट क्लिक के बारे में बता देता हूँ कि जिनको पता है उनके लिए ओके, जिनको नहीं पता है वो देख ले तो अच्छा हो। ओके, ये माउस है अपना, माउस में देखिए ये राइट क्लिक है, जिधर ऑरेंज है ये एरिया राइट क्लिक है, ये एरिया लेफ्ट क्लिक है। ओके, ध्यान से सुनिएगा, राइट क्लिक लेफ्ट क्लिक जब मैं बोलूँ तो क्या रहेगा। और ये स्क्रॉल है, ओके, जो आपको जूम में यूज़ होता हो स्क्रॉल। ओके, अभी हम आते हैं लेआउट कैसे बनाते हैं। देखिए ये एक नॉर्मली लेआउट है जिसपे अपना इधर सेंटर के नाम और पेशेंट्स के डिटेल आते हैं। तो अभी हम लेआउट बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने जो पहले ऐसा बनाया था उसको डिलीट किया, अभी हम वापस तैयार करेंगे। देखिए इधर लेआउट लिखा हुआ दिख रहा है। फिर से बोल रहा हूँ आपको, P Tab में आने के बाद आपको लेफ्ट हैंड साइड पे लेआउट दिखेगा। लेआउट पे क्लिक करने के बाद इधर पे new register sorry register new layouts, okay click कीजिएगा। आप इधर से जो साइज़ लेना वो साइज़ ले सकते हो, पोर्ट्रेट, लैंडस्केप, इधर आप चाहिए तो आप नाम दे सकते हो आपके Layouts के लिए। ओके, अभी हम तैयार करते हैं। सबसे पहले right click, okay right click ध्यान से सुनिएगा, राइट क्लिक बोला, राइट क्लिक करके horizontal partitions at selected horizontal partitions line को क्लिक कीजिएगा। ओके, ये आया अपना हॉरिजॉन्टल लाइन। हॉरिजॉन्टल लाइन आने के बाद याद रखिएगा ये माउस, जो माउस का एरो ऐसा लेके जाने के बाद आप उस पर क्लिक करोगे, लेफ्ट क्लिक, हाँ लेफ्ट क्लिक करोगे, देखिए उसको पकड़ के आप क्लिक करके ही रखना है, उसको पकड़ के फिर आप ऊपर नीचे घुमा सकते हो। ध्यान दीजिएगा। फिर से देखिए ऐसा एरो एक आने के बाद फिर आप क्लिक करोगे, देखिए ग्रीन हुआ, मीन्स आपको सिलेक्टेड हो चुका। अब उसको पकड़ के ही रखिएगा, पकड़ के रख के ही आप उसको ऊपर नीचे घुमा सकते हो। ये अपना नीचे लेके आना है इतना जिस पे अपना सेंटर का नाम आएगा। जैसे आप देख सकते हो इधर पे दिख रहा है आपको, ठीक है। ये नॉर्मली चेस्ट वेस्ट तो नॉर्मली यूज़ होता है, वैसे एक के लिए है। ये यहाँ से रजिस्टर, यस, ये अपना रजिस्टर हो गया। अब हम सेकंड लेआउट बनाते हैं। सेकंड लेआउट के लिए देखिए ध्यान से, राइट क्लिक फिर से, फिर ऐड हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल आपको फर्स्ट लेना ही है क्योंकि आपका सेंटर के नाम आएगा। फिर वो एरो पकड़ के क्लिक, लेफ्ट क्लिक करके ही रखना है, फिर लेफ्ट क्लिक करके आपको नीचे लेना है, ठीक है। इस तरह से जब आप नीचे लोगे, इधर पे आने के बाद अब ध्यान दीजिएगा, अगर आप इधर ऐड वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल कुछ करते हो, जैसे समझो कि ये मैं ऐड वर्टिकल कर रहा हूँ, तो ये मेरा पूरा लाइन पास करता है। चार, चार बॉक्स क्रिएट किए, चार। अभी इसमें अपने को ऐसा तो नहीं चाहिए क्योंकि इधर पे अपना सेंटर का नाम आ गया। तो समझो अभी मेरे को डिलीट करना है, तो मैं इस पे एरो बरोबर लेके जाके उस पर रखने के बाद राइट क्लिक करूँगा। ध्यान दीजिएगा, राइट क्लिक बोला मैंने। ये राइट क्लिक करने के बाद देखिए इधर पे डिलीट पार्टीशंस लाइन हाईलाइट हो गई है। अगर आपको ओनली सिलेक्टेड एरिया करना है तो आप इधर से सिलेक्टेड एरिया, जैसे मेरे को नीचे वाला एरिया डिलीट करना है तीन और चार के बीच का, ये यहाँ से किया, देखिए डिलीट हो गया। और अगर इसी जगह आपको पूरा करना था तो आप राइट क्लिक करके राइट क्लिक करके पार्टीशन लाइन करोगे तो ये पूरा डिलीट हो जाएगा। ओके, सो अभी ये वाला लेआउट क्रिएट हो गया अपना। समझिए ये लेआउट अपने को सर्वाइकल स्पाइन्स, एल स्पाइन के लिए यूज़ होता है, सब बाकी और भी यूजेस होते हैं। जैसे अपन जो नॉर्मल है अपन कॉमन है वो अपन यूज़ करेंगे, वो क्रिएट कर रहे हैं अभी। ओके, ये अभी रजिस्टर करता हूँ, देखिए ये रजिस्टर कर दिया। ओके, अभी हम थर्ड लेआउट बनाते हैं। सो अभी third layout same process, right click, add selected horizontal partition line करके फिर एरो बरोबर लेके जाके लेफ्ट क्लिक, लेफ्ट क्लिक करके फिर नीचे तलक खींचोगे, क्लिक करके ही रखना है उसमें, ये क्लिक करके खींचे आपने। ओके, अब इसको हम क्या करते हैं, लैंडस्केप वाला लेते हैं। ओके, लैंडस्केप लेके सेम एक हॉरिजॉन्टल, सॉरी काम करते हैं इसको वर्टिकल में भी बना के रख देते हैं। ओके, ये हुआ।
देखिए जैसा जैसा नॉर्मल ये कॉमन यूज़ होता है उस तरह से मैं एक एक बना के रख रहा हूँ जो कॉमन यूजेस है, जो पाँच छः यूज़ होते हैं। अब फिर सेम चीज़, एक अपने को सेकंड लाइन कंपलसरी देना है, लेफ्ट क्लिक करके नीचे खींचना है, खींचे, ज़्यादा ऊपर हो गया, फिर से पकड़ के नीचे थोड़ा, एंड वर्टिकल एक, सॉरी वर्टिकल नहीं हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल वाला हो गया है अपना ये हॉरिजॉन्टल, देन रजिस्टर, ये रजिस्टर हो गया सेव। ओके, अब फिर सेम ऐड सिलेक्टेड हॉरिजॉन्टल्स, ये क्लिक करके लेफ्ट क्लिक करके इधर से नीचे तक खींचोगे। ओके, फिर यहाँ से वर्टिकल लेके ये अपना lateral oblique, AP lateral oblique के लिए यूज़ होता है, जिसका तीनों रहेगा एपी लेटरल ऑब्लिक, उनके लिए ये यूजेस होगा। ओके, ये हुआ इस तरह से सिलेक्टेड रजिस्टर। फिर एक और क्रिएट करता हूँ, राइट क्लिक करके, राइट क्लिक करके ऐड हॉरिजॉन्टल लाइन लेके, अब आया ये इस तरह से, फिर एक वर्टिकल एंड एक हॉरिजॉन्टल, देन फिनिश रजिस्टर। आप चाहिए तो एडिट कर सकते हो, जैसे मेरे को समझो कि इसको अगर मेरे को एडिट करना है तो मैं इसको एडिट कर सकता हूँ, एडिट लेआउट पे जाके। फिर आप सेम प्रोसेस जो राइट क्लिक कर सकते हो, राइट क्लिक करके जो डिलीट करना है, जो एडिट करना है, पोर्ट्रेट लेना है पोर्ट्रेट ले सकते हो, लैंडस्केप लेना है लैंडस्केप ले सकते हो, और फिर इधर से रजिस्टर कर सकते हो। ओके, थैंक यू। जैसे अभी देखिए मैं ये इधर से सिलेक्ट करता हूँ चेस्ट वाला और ये लिया, आप चाहिए तो आप इधर से भी ऊपर नीचे लेके थोड़ा फार एडजस्ट कर सकते हो। थैंक यू. अगर कुछ लेआउट रहेगा मैं लास्ट में फोटोज़ उसके अपलोड कर दूंगा।